दोस्तों बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आपका इस चैनल पर। मेरा नाम है शान, आप देख रहे हैं techdeers और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Redmi Note 9 के बारे में। जैसा कि आपको पता होगा कि इस फ़ोन में चार कैमरा हैं और इसका प्राइमरी कैमरा 48 मेगापिक्सल का है। और इस वीडियो में हम जानेंगे बहुत सी ऐसी इंटरेस्टिंग बातों के बारे में जो कि इस फ़ोन को बहुत ही यूनिक बनाती हैं। आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिए और मैं आपको लेकर चलता हूँ इस फ़ोन की unboxing के लिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों इस फ़ोन को सेटअप करने के बाद अब हम बात करेंगे इसके फ़िज़िकल ओवरव्यू की। फिज़िकल ओवरव्यू के बारे में अगर हम बात करें तो हम सबसे पहले स्टार्ट करते हैं इसके टॉप पर से, जहां पर आप देख सकते हैं एक आयर ब्लास्टर और एक नॉइज़ कैंसलेशन माइक। और अगर हम बात करें इसके राइट हैंड साइड पर तो यहाँ पर आप देख सकते हैं volume rocker keys ups and down, और यहाँ पर आपको एक पावर का बटन देखने के लिए मिल जाता है। बात करें इसके लेफ्ट साइड की तो यहाँ पर आपको एक सिम ट्रे मिल जाती है, जहाँ पर आप दो सिम यूज़ कर सकते हैं एक माइक्रो एसडी कार्ड के साथ, जो कि पाँच सौ बारह जी बी तक सपोर्टेबल है। और अगर मैं बात करूँ इसके बॉटम की तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलता है थ्री पॉइंट फाइव एम का जैक और एक माइक और एक U S B type C port और सिंगल फायर स्पीकर। और बैक पर आप देख सकते हैं रेडमी का लोगो और यहाँ पर आपको फिंगरप्रिंट देखने के लिए मिलेगा और एक क्वाड कैमरा का सेटअप विद एलईडी फ्लैश। इसमें आपको देखने के लिए मिलती है सिक्स पॉइंट फाइव इंचज़ की फुल एच डी प्लस डिस्प्ले, जिसका एस्पेक्ट रेशियो है नाइनटीन पॉइंट फाइव रेशियो नाइन। और इसमें आपको देखने के लिए मिलेगा गोरिल्ला ग्लास फाइव का सपोर्ट। और अगर हम बात करें इसके प्रोसेसर के बारे में तो इसमें आपको देखने के लिए मिलता है मीडियाटेक का Helio G eighty five octa core processor, जो कि एक गेमिंग प्रोसेसर है। और इसके बारे में मैं आपको बता दूं कि ये फ़ोन एम आई यू आई इलेवन पर रन कर रहा है एंड्रॉयड वर्जन टेन के साथ। और आप देख सकते हैं यहाँ पर सिस्टम अपडेट अवेलेबल है। अगर हम बात करें इसके कैमरा की तो आप देख सकते हैं यहाँ पर चार कैमरे का सेटअप दिया हुआ है, जिसमें क्या इसका प्राइमरी कैमरा 48 मेगापिक्सल का है। और दूसरे कैमरे की बात करें तो वो 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड लेंस है। और इसमें आपको 2 मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर देखने के लिए मिल जाता है। और अगर हम बात करें इसके फ्रंट कैमरा की तो आप देख सकते हैं यहाँ पर इसका फ्रंट कैमरा 13 मेगापिक्सल का है, जो कि सेल्फी खींचने के लिए काफ़ी बेटर ऑप्शन रहेगा। और अभी मैं आपको इस पर pubg खेल कर दिखा देता हूँ कि pubg किस तरह की सेटिंग में इसमें काम करता है। और अभी आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मैंने स्मूथ अल्ट्रा पर सेटिंग कर रखी है ग्राफिक्स की, लेकिन ये मैक्स एच डी तक ही जाएगा। एच डी आर का ऑप्शन अभी इस डिवाइस पर अवेलेबल नहीं है।
इसमें आपको 5020 mAh की बैटरी देखने के लिए मिलेगी। इसी के साथ मैं आपको बताता चलूँ कि ये फ़ोन 22.5 वाट की चार्जिंग को सपोर्ट करता है। इसका सबसे अच्छा इंटरेस्टिंग पॉइंट यही है कि ये फ़ोन रिवर्स चार्जिंग को सपोर्ट करता है, जिससे कि आप अपने किसी भी मोबाइल फ़ोन को डेटा केबल के थ्रू चार्ज कर सकते हैं, जो कि 9 वाट तक की चार्जिंग को सपोर्ट कर सकता है। यहाँ पर मैं आपको दिखाता चलूँ कि आपको स्टॉक चार्जर कुछ इस तरीके का देखने के लिए मिलता है, जिसका आउटपुट 5 वोल्ट 3 एम्पियर है, तो ये आपके फ़ोन को काफ़ी जल्दी चार्ज करेगा। और मैं अभी आपको रिवर्स चार्जिंग के बारे में दिखाने जा रहा हूँ। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मैंने Redmi note 9 को OTG केबल के थ्रू कनेक्ट कर लिया है और इसी के साथ मेरे पास एक दूसरा नोकिया का फ़ोन है और इसमें मैं डेटा केबल लगा कर आपको दिखाता हूँ कि किस तरह से चार्जिंग होती है। आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने डेटा केबल लगा ली है और इसी के साथ आप देख सकते हैं कि यहाँ पर चार्जिंग होना स्टार्ट हो चुकी है। दोनों फ़ोन कनेक्टेड हैं, तो इसी के साथ यहाँ पर आपको रिवर्स चार्जिंग का सपोर्ट देखने के लिए मिलता है, जो कि आईफोन के लिए भी अवेलेबल है। आप अपना आईफोन भी इससे चार्ज कर सकते हैं बहुत ईजीली। दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और आप मुझे सोशल मीडिया पर भी फॉलो कर सकते हैं। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक आप अपना ध्यान रखें। सी यू सून, बाय।